तो आप लोगों को ये बात तो बहुत अच्छी तरीके से पता है कि हमारे गेम में कुछ ऐसे गन्स है जिनकी आवाज़ पहले कुछ और हुआ करती थी, लेकिन आज के टाइम पे उनकी आवाज़ को चेंज कर दिया गया है।
तो
क्या आप लोगों को इसके पीछे का फैक्ट पता है कि क्यों गन्स की आवाज़ को चेंज कर दिया जाता है?
और
और अगर मैं आप लोगों से कहूँ Free Fire में एक ऐसी आईडी है जिसमें आज तक जितने भी बंडल, जितने भी इमोट, जितने भी गन स्किन आए हैं, सब के सब उस आईडी में अवेलेबल है। तो क्या आप लोग मेरी बात का यकीन करोगे?
और
और हमारे गेम में ऐसी एक दो छोटी छोटी ग्लू वॉल की स्किन्स है, लेकिन आज के टाइम पर अगर हम एक्चुअल ग्लू वॉल की साइज की बात करें तो उसकी हाइट बहुत ज्यादा लंबी है। लेकिन गरेना ने छोटी छोटी ग्लू वॉल को आखिर क्यों दिया? क्या आप लोग को इसके पीछे का रीजन पता है? आखिर क्या हो सकता है इसके पीछे का रीजन इस छोटी छोटी ग्लू वॉल की स्किन का? क्योंकि ये यूजलेस है, कोई भी इस ग्लू वॉल की स्किन को यूज नहीं करता। तो आज की इस वीडियो हम लोग ऐसे कमाल के और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे, जिन फैक्ट्स को सुन के आपका रिएक्शन इस बच्चे की तरह होगा।
तो
तो इस वीडियो को जरूर से पूरा एंड तक देखना। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो भाई लोग, तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस ऑल पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free Fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे लाते रहते हैं। फैक्ट नंबर 8, आप लोगों को फ्री में वेपन रॉयल और डायमंड रॉयल वाउचर्स तो मिलते ही होंगे, लेकिन आजकल जो डायमंड रॉयल, वेपन रॉयल या फिर कोई भी वाउचर्स मिलते हैं उसमें इस तरीके का टाइमर होता है।
लेकिन
पहले जो ऐसे वाउचर्स मिलते थे फ्री में उसमें टाइमर नहीं होता था, लेकिन आजकल ही ज्यादा टाइमर वाले हमको दे रहे हैं गरेना वाले। तो आप लोग क्या पता है ऐसा टाइमर वाला जो वाउचर है वो क्यों देते हैं? देखिए यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे 29 डेज के लिए मुझे ये वाउचर मिला है, और अगर इस वाउचर को मैं 29 डेज तक यूज नहीं करूंगा तो ये वाउचर अपने आप खत्म हो जाएगा, मतलब मेरे लिए यूजलेस हो जाएगा।
और
तो गरेना आजकल ऐसे वाउचर्स क्यों बांटती है, क्या आप लोगों को इसके पीछे का रीजन पता है? Free Fire में मेरे जैसे बहुत सारे कंजूस लोग हैं जो वाउचर्स को बचा के रखते हैं, ताकि जब कभी भी बहुत ओपी वाला लकी रॉयल आए तब उस वाउचर को उस लकी रॉयल में इन्वेस्ट कर सके।
हैं। के
एंड मैं ये चीज पहले भी करता था एंड अभी भी करता हूँ, लेकिन ये चीज गरेना को बिल्कुल पसंद नहीं आई। बहुत सारे ऐसे बंदे हैं जो कि आज तक वाउचर को सेव करते होंगे, बचा के रखते होंगे कि कभी ना कभी अच्छा वाला, रेयर वाला, ओपी वाला लकी रॉयल आएगा तब मैं जाके उसमें इन्वेस्ट करूं, तब मैं जाके उस वाउचर्स को यूज करूं। और इसी आस में वो बंदे वाउचर्स का भी यूज नहीं करते हैं एंड डायमंड्स का भी यूज नहीं करते हैं। एंड ये चीज गरेना को बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए गरेना ने वाउचर्स पे टाइमर वाला न्यू सिस्टम लॉन्च किया है।
है। किया है।
कुछ इतना दिन का टाइम रहेगा, अगर आप लोग इतने टाइम के अंदर इस वाउचर को यूज करते हो तो यूजेबल है, लेकिन उसके बाद अगर यूज करना चाहोगे तो आपके अकाउंट से अपने आप गायब हो जाएगा ना, आप इसे यूज भी नहीं कर पाओगे। फैक्ट नंबर 7, आप लोगों को ईवो टोकन्स के बारे में तो पता ही होगा। जो ईवो गन्स होता है उसको मैक्स करने के लिए टोकन्स की जरूरत पड़ती है। एंड ऐसे तीन ईवो गन्स के टोकन्स अवेलेबल है, एक एम पी फोर्टी का, एक स्कार का एंड एक ए के का। लेकिन हम लोगों को ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि ईवो गन्स टोटल 4 है हमारे Free Fire गेम में, एंड उसमें एक चौथा आता है वो है यूएमपी। लेकिन अगर हम पूरे स्टोर में भी सर्च करें तो यूएमपी का हमें टोकन कहीं देखने नहीं मिलता। और अगर हम बात करें बाकी तीन ईवो टोकन्स की तो काफी सिमिलर लगते हैं, रेड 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 कलर के।
ता।
लेकिन अगर हम बात करें यूएमपी की टोकन की तो वो काफी ज्यादा यूनिक है।
उसका कलर है ब्लू, लेकिन जो यूएमपी का टोकन है वो हमारे इंडियन सर्वर में स्टोर में अवेलेबल नहीं है। क्या आप लोगों को पता है कि क्यों ये स्टोर में अवेलेबल नहीं है? अगर आप लोगों को याद ना हो तो मैं आप लोगों को याद दिला दूं कि जो यूएमपी के टोकन्स है एंड जो यूएमपी की गन स्किन है, ईवो गन स्किन, वो हम लोग को बिल्कुल फ्री में देखने मिली थी। एंड जो टोकन्स है हम लोगों को ज्यादा से ज्यादा गेम खेलने थे एंड गेम खेलने के बाद हमें वो टोकन एज अ रिवॉर्ड मिल रहा था। तो आप लोगों के मन में ये चल रहा हो कि यूएमपी के टोकन को स्टोर में अवेलेबल क्यों नहीं कराया गया। इसके पीछे का बहुत ही सिंपल सा रीजन वो है यूएमपी जो था वो कोलैबोरेशन का पार्ट था एंड यूएमपी के साथ साथ उसके टोकन्स थे वो भी कोलैबोरेशन के पार्ट थे। एंड अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं आप लोगों को बता दूं, जो भी कोलैबोरेशन के पार्ट होते हैं वो कभी रिटर्न में नहीं आते जब तक वो कोलैबोरेशन फिर से ना हो रहा हो। और ये जो कोलैबोरेशन था वो कश्मीर के साथ था, जो हमारे गेम में कैरेक्टर है के, उसके साथ ये कोलैबोरेशन था। तो अब शायद आप लोगों को आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। फैक्ट नंबर सिक्स, अभी जस्ट मैंने बात की के कैरेक्टर के बारे में एंड आप लोगों को पता ही है बात कि के कैरेक्टर बहुत ज्यादा ओपी कैरेक्टर है एंड वो कैरेक्टर आलोक से भी बहुत ज्यादा ओपी है। जब वो लॉन्च हुआ था तब की बात कर रहा हूँ, कमेंट में क्रोनो क्रोनो मत करने लग जाना। तो जब के लॉन्च हुआ था तब आलोक का राज चलता था एंड के की एबिलिटी बहुत अच्छी थी आलोक से, लेकिन फिर भी के फेल क्यों हो गया, क्यों बंदे लोग क्रोनो की तरह के को यूज नहीं किए? क्या आप लोगों को इसके पीछे का रीजन पता है? इसके पीछे का रीजन बहुत ही ज्यादा दिल पे लगने वाली है। अगर गरेना इस चीज को पहले ही कर लेती तो यार बहुत ज्यादा यूजर होते के के भी। तो यहाँ आप लोग बैकग्राउंड में देख सकते हो, जब भी मैं के यूज कर रहा हूँ तो इसके पीछे कुछ आ रहा है, ये साइन दे रहा है। अब एबिलिटी ऑन हो रही है एंड ऑफ हो रही है। जब ग्रीन वाला आता है उसका मतलब एबिलिटी ऑन हो गई है एंड जब येलो वाला आता है उसका मतलब एबिलिटी ऑफ हो गई है। लेकिन पहले ऐसा नहीं था के के साथ। के की एबिलिटी कब चालू हो गई और हमने बंद किया तो बंद हुआ या नहीं, ये सब पता नहीं चलती थी, क्योंकि ये वाला फंक्शन पहले नहीं था गेम में। सो इसके वजह से बंदों को यही समझ नहीं आता था के की एबिलिटी ऑन हुई है या फिर नहीं। एंड सेकंड रीजन है के का फेस। के का फेस उतना ज्यादा ओपी नहीं है like Chrono and Alok. Chrono and Alok में भी अच्छे खासे कपड़े सूट हो जाते हैं, आलोक पे तो हर कपड़े सूट करते हैं, लेकिन के का जो फेस का टेक्सचर था वो उतना स्मूथ नहीं था, उस वजह से यार उस कैरेक्टर पे अच्छे कपड़े सूट नहीं करते थे, इसलिए बंदे लोग कतराते थे कि यार इस कैरेक्टर में मेरा फेवरेट कपड़ा सूट नहीं कर रहा है तो पहनाते नहीं। बट ये तो थोड़ी छोटी चीज है, के पे नहीं तो के की एबिलिटी दूसरे कैरेक्टर में डाल के यूज करते। लेकिन जो पहली चीज बताया मैंने वो साइन वाला, साइन पता नहीं चलता था कि कब यार ऑन हुआ कब ऑफ हुआ। ये बहुत ही माइनर से छोटी चीज थी जो कि के कैरेक्टर को फेल कर दी। फैक्ट नंबर फाइव, जिस तरीके से हमारे गेम में मोस्ट रेयर बंडल्स होते हैं, most rare legendary gun skins होती है एंड मोस्ट रेयर आइटम्स भी होते हैं, लेकिन क्या आप लोगों को पता है हमारे Free Fire गेम का मोस्ट रेयर मोड कौन सा है जो कि काफी ज्यादा unique and most of the players का फेवरेट मोड हो, तो उस मोड का नाम है ब्रिक्स स्विंगर। और ये मोड आज से कुछ एग्जैक्टली ग्यारह मंथ पहले आया था एंड ये मोड कुछ इस तरीके का है जिसमें आप लोग ब्रिक्स बना के ऊपर चढ़ सकते हो एंड ये मोड सच में काफी ज्यादा अमेजिंग था।
देखने में बहुत ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। एंड ये मोड कभी रिटर्न में भी नहीं आया भाई लोग, जिस तरीके से रेयर बंडल्स रिटर्न में नहीं आते हैं उसी तरीके से ये मोड भी रिटर्न में नहीं आया है हमारे Free Fire गेम में।
एंड
काफी सारे प्लेयर्स की ये डिमांड है कि इस मोड को वापस से रिटर्न में लाया जाए, but it's not possible.
है
By the way आप लोगों ने ब्रिक स्विंगर मोड खेला है या नहीं, ये बात आप लोग मुझे कमेंट में जरूर से बताना भाई लोग। एंड अगर आप लोग अभी तक वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो भाई लोग तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस वाले पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free Fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे लाते रहते हैं। फैक्ट नंबर 4, क्या आप लोगों को पता है हमारे Free Fire गेम का सबसे पहला सर्वर कौन सा था?
हैं। और
ऑब्वियसली सिंगापुर। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को पता होगा, लेकिन क्यों सिंगापुर ही हमारे Free Fire गेम का सबसे पहला सर्वर था?
क्योंकि Free Fire सिंगापुर से ही बिलोंग करता है।
और आज के टाइम पे Free Fire में ना जाने कितने सारे सर्वर्स हैं, मेरे को भी नहीं पता कितने सारे सर्वर्स हैं। अगर हम गूगल पे सर्च करते हैं तो गूगल पे 9 सर्वर दिखाता है, बट ये गलत इन्फॉर्मेशन है। 9 सर्वर नहीं है हमारे Free Fire गेम में, उससे ज्यादा है।
और
इन सबसे पहले जो सर्वर आया था वो है सिंगापुर सर्वर, और आज से कुछ 3.5 साल या फिर 3 साल पहले, मतलब जब गेम एकदम ही ज्यादा न्यू था, तब Free Fire में कोई भी सर्वर नहीं हुआ करता था।
मतलब
बस वो टाइम पे एक सर्वर हुआ करता था, वो है सिंगापुर सर्वर। एंड उस सिंगापुर सर्वर में पूरा वर्ल्ड खेलता रहा free fire. Fact number 3, आप लोगों को ये बात तो पता ही है कि हमारे Free Fire में जितने भी गन्स है पहले उनका जो आवाज होती थी वो कुछ और होती थी, एंड आज के टाइम पे उनकी आवाज है उनको बहुत ही ज्यादा चेंज कर दिया गया। क्या आप लोगों को पता है कि उनकी आवाज को चेंज क्यों किया जाता है? इसके पीछे का रीजन बहुत ज्यादा सिंपल और बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूँ जिससे आप लोगों को बहुत ही जल्दी समझ में आए। हम यहाँ रियल लाइफ का कंपेरिजन करेंगे। सपोज आप लोग एक ही गन का यूज कर रहे हो और उस एक ही गन में लगता है ए आर एमओ, लेकिन आप ए आर एमओ के बदले एस एम जी एमओ लगाओगे तो ऑब्वियस सी बात है उस गन की आवाज ही चेंज हो जाएगी। उससे भी आपको आसान एग्जाम्पल देता हूँ, आप लोग मजल यूज करते हो और कभी आप साइलेंसर यूज करना, तो आप लोगों को समझ में आ जाए कि आवाज कितनी ज्यादा चेंज हो जाती है।
और उगी
इन शॉर्ट अगर आप किसी गन में कुछ भी चेंजेस करते हो तो उसकी आवाज चेंज हो जाती है।
है।
सिमिलरली ओबी अपडेट में काफी सारे चेंजेस होते हैं, जैसे कि एम टेन फोर्टी में रेंज बढ़ा दिया, डैमेज बढ़ा दिया एंड रिकॉइल कम कर दिया, या फिर यूएमपी में रेट ऑफ फायर बढ़ा दिया, डैमेज बढ़ा दिया।
हैं। तो
इन गन में टेक्निकली चेंजेस हो रहे हैं। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, अगर आप लोग गन्स में चेंजेस करोगे तो ऑब्वियस सी बात है उसका जो साउंड है वो चेंज होगा ही होगा।
है।
अब आप लोगों के मन में ये चल रहा होगा Free Fire ने किसी गन्स के साथ छेड़छाड़ पहली बार थोड़ा ना किया, वो तो कई बार कर चुके हैं, लेकिन अभी कुछ समय पहले से ही गन्स की जो आवाज है वो चेंज होती है।
अब
ऐसा क्यों? पहले Free Fire चेंजेस करती थी लेकिन आवाज पे ध्यान नहीं देती थी, लेकिन अब Free Fire काफी ज्यादा डेवलप हो चुका है, अब वो हर छोटी छोटी चीज पे बहुत ही ज्यादा ध्यान देता है। फैक्ट नंबर 2, अगर मैं आप लोगों से कहूँ Free Fire गेम में एक ऐसी आईडी है जिसमें शुरुआत से लेकर अभी तक जितने भी आइटम्स आए हैं लाइक बंडल्स, गन स्किन या फिर कुछ भी अवतार बैनर, वो सब एक आईडी में पहले से अवेलेबल है।
Free आई
हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, सब कुछ अवेलेबल है। आप लोग बैकग्राउंड में खुद वाला वीडियो देख सकते हो, ए टू जेड सब कुछ अवेलेबल है इस बंदे के पास, और आप लोग जाके देख सकते हो उसके वीडियो को। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस बंदे की चैनल की लिंक दी है। मेरे को ये नहीं पता कि ये बंदा कौन है, कहाँ से है, मेरे को कोई भी इस बंदे का संबंध नहीं है, बट ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि
इस बंदे के पास ए टू जेड हर सामान है जो कि Free Fire गेम में है।
तो ये वीडियो आज से कुछ डेढ़ दो महीने पहले का है, तो डेढ़ दो महीने पहले इसने वीडियो बनाया था, तो उस टाइम पे जो गेम में नहीं आया था वो ऑब्वियसली इस बंदे के पास नहीं होगा। अगर आप लोग इमोट सेक्शन में जाओगे तो कुछ इमोट्स आप लोगों को देखने नहीं मिलेंगे, तो कमेंट में ये जरूर से कमेंट मत कर देना कि भाई इस बंदे के पास ये इमोट नहीं है, ये नहीं है, वो गेम में आया ही नहीं है तो कहाँ से होगा भाई। फैक्ट नंबर वन, आप लोगों के माइंड में कभी ना कभी ये सवाल तो आता ही होगा कि ये छोटी छोटी ग्लू वॉल की कुछ स्किन है, ये Free Fire में अवेलेबल क्यों हुई, जबकि रियल ग्लू वॉल का साइज काफी बड़ा है इन छोटी ग्लू वॉल से। और आज के टाइम पे ये जो ग्लू वॉल की स्किन है काफी ज्यादा यूजलेस है, कोई भी बंदा इस ग्लू वॉल की स्किन को यूज नहीं करता, तो Free Fire ने इस ग्लू वॉल की स्किन को लॉन्च क्यों किया?
से
क्या आप लोगों को इसके पीछे का रीजन पता है?
किया।
मैं आप लोगों को इसके पीछे का रीजन जरूर बताऊंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो और अभी तक वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को सबसे पहले एक लाइक करो।
है।
और अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस ऑल पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free Fire से रिलेटेड ऐसी कमाल की और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहते हैं।
तो
ये जो ग्लू वॉल की स्किन है काफी ज्यादा छोटी है, अगर आप लोगों को इस ग्लू वॉल के पीछे कवर लेना है तो पहले बैठ के कवर लेना पड़ेगा, तभी जाके आप लोग इस ग्लू वॉल के पीछे कवर कर पाओगे। एंड आज के टाइम पे जो ग्लू वॉल है काफी बड़े बड़े होते हैं, लेकिन अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि जो पहले ग्लू वॉल था आज से कुछ तीन साल पहले, वो ऐसा नहीं हुआ करता था जिस तरीके से आप अभी स्क्रीन में देख सकते हो, ऐसा नहीं हुआ करता था, ये कुछ इस टाइप का हुआ करता था। आप लोग खुद बैकग्राउंड में देख सकते हो, ग्लू वॉल ही पहले छोटी हुआ करती थी, ये ग्लू वॉल की हाइट उतनी है जितनी ये छोटी वाली ग्लू वॉल की स्किन है।
भाई लोग है।
और ये जो ग्लू वॉल की स्किन है भाई लोग, ये काफी पहले आया था हमारे गेम में, जब ग्लू वॉल बहुत ज्यादा छोटा हुआ करता था।
लोग
तो भाई ग्लू वॉल ही छोटा है तो उसकी स्किन को पहले से ही बड़ा थोड़ा ना कर देंगे, अब जिस टाइम पे जैसा ग्लू वॉल होगा उसी टाइप से स्किन को लॉन्च करेंगे ना।
एंड
ये जो ग्लू वॉल की स्किन है हेलोवीन, ये आज से कुछ पांच से छह महीने पहले आया था। तो आप लोगों के मन में चल रहा होगा कि पांच से छह महीने पहले तो ग्लू वॉल काफी बड़ा हो गया था, नॉर्मल ग्लू वॉल की जितनी हाइट आ गई थी, तो ये ग्लू वॉल को लॉन्च क्यों किया?
तो भाई लोग
लोग इंडियन सर्वर में इस ग्लू वॉल को अभी लॉन्च किया है, लेकिन अदर सर्वर में ये ग्लू वॉल बहुत पहले ही आ चुकी है।
किया
जब ग्लू वॉल छोटा छोटा हुआ करता था तभी इस ग्लू वॉल को लॉन्च कर दिया था गरेना ने अदर सर्वर में, लेकिन इंडियन सर्वर में कुछ समय पहले ही लॉन्च हुआ है।
तो
बस भाई लोग आज के लिए बस इतना ही। होप करता हूँ आप लोग आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना भाई लोग, क्योंकि आप लोग का एक लाइक मुझे बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है आगे और इस वीडियोस बनाने के लिए। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हो भाई लोग तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस ऑल पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि हम लोग Free Fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस इस चैनल पे लाते रहते हैं। तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना भाई लोग। तो मिलते हैं और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, love you and peace out, thanks for watching.